jharkhand Congress के सभी 18 विधायक और Congress के बड़े नेता इस वक्त दिल्ली में हैं। दिल्ली में आज सभी विधायक और Congress के नेता Rahul Gandhi से मुलाकात करेंगे। jharkhand में jharkhand मुक्ति मोर्चा, Congress और राजद गठबंधन की सरकार बनने के बाद ऐसा पहली बार हुआ है कि सभी Congress के विधायक एक साथ दिल्ली में हैं और एक साथ Rahul Gandhi से मुलाकात करेंगे। यह मुलाकात बहुत ही खास है और यही वजह है कि इस मुलाकात पर सभी की नज़र टिकी है कि आखिर इस मुलाकात में क्या कुछ बात होगी। आप सबको पता है कि पिछले दिनों jharkhand Congress के जो प्रभारी थे आरपीएन सिंह, वह बीजेपी में शामिल हो गए। उसके बाद अविनाश पांडे को jharkhand Congress का प्रभारी बनाया गया। प्रभारी बनते ही अविनाश पांडे ranchi पहुंचे। उसके बाद न सिर्फ पदाधिकारी बल्कि विधायकों से और कई नेताओं से उन्होंने यहाँ पर मुलाकात की, एक एक कर वन टू वन भी मुलाकात की और सभी की समस्याओं के बारे में सुना। उसके बाद ही यह तय हुआ कि सभी Congress के विधायकों को Rahul Gandhi से मुलाकात की करवाई जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कई Congress के विधायकों ने इस बात की शिकायत अविनाश पांडे के सामने की थी कि उन्हें आला कमान से मिलने के लिए नहीं दिया जाता है, बल्कि आरपीएन सिंह बीच में एक रोड़ा बने हुए थे और वे आ, मिलने नहीं देते थे। अविनाश पांडे ने इस दूरी को कम करने की कोशिश की है और यही वजह है कि Congress के सभी विधायक इस वक्त दिल्ली में हैं और आज उनकी मुलाकात Rahul Gandhi से होनी है। आप सबको यह भी पता है कि पिछले दिनों jharkhand में सरकार गिराने की भी साजिश की गई थी और उसमें Congress के ही विधायकों का नाम सामने आया था। Congress के ही विधायक जो बेरमो से हैं अनूप सिंह, उन्होंने ranchi के कोतवाली थाने में एक मामला भी दर्ज कराया था और बताया था कि किस तरह से सरकार को अस्थिर करने के लिए महाराष्ट्र से कुछ लोग यहाँ पर आए हैं। पुलिस जांच में ये बात निकलकर सामने आई थी कि Congress के कुछ विधायक दिल्ली में उन नेताओं से मुलाकात करने के लिए भी गए थे। हालांकि उस जांच का क्या हुआ अभी तक साफ नहीं हो पाया है, न जांच आगे बढ़ी है या फिर आगे भी बढ़ी है तो पुलिस की तरफ से इस मामले में अब तक कुछ भी निकलकर सामने नहीं आया है। लेकिन इस बीच आरपीएन सिंह के जाने के बाद जो अटकलें तेज हो गई थी, बीजेपी के नेता लगातार यह कहते सुने जा रहे थे कि न सिर्फ आरपीएन सिंह के आने से उत्तर प्रदेश में फायदा होगा बल्कि jharkhand में भी उसका असर और फायदा देखने को मिलेगा। अब जिस तरह से Congress के सभी 18 विधायक एकजुट दिख रहे हैं और एक साथ Rahul Gandhi से मुलाकात करने के लिए इस वक्त दिल्ली में हैं, तो कहा जा सकता है कि Congress अपने विधायकों को एकजुट करने के लिए तमाम रणनीति अपना रही है और यही वजह से पार्टी ने फैसला लिया है कि Rahul Gandhi से उनकी मुलाकात कराई जाए। तो आज की मुलाकात में क्या कुछ बात होती है यह भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा, क्योंकि सभी Congress के विधायकों की अपनी अपनी नाराजगी थी। आपको पता है और आपको याद भी होगा कि पिछले दिनों jharkhand Congress की महिला विधायक जो है अपनी नाराजगी उन्होंने व्यक्त की थी। जो Congress विधायक दल के नेता आलमगीर आलम हैं उनके आवास पर बैठक हुई थी और उसके बाद निकलकर मीडिया के सामने भी उन्होंने कहा था कि ना अधिकारी यहाँ पर सुनते हैं ना उनका कोई सुनता है, तो सरकार में हम लोग शामिल हैं ऐसा पता भी नहीं चल पाता है। अब इन तमाम नाराजगियों को Rahul Gandhi के सामने किस तरह से ये विधायक रखते हैं यह भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। इसलिए सबकी निगाहें आज Rahul Gandhi से Congress विधायकों की होने वाली मुलाकात पर टिकी है। इस मुलाकात में क्या बातें निकल कर सामने आती है, ये शाम तक तो निकल कर सामने आ जाएगी, लेकिन इस मुलाकात पर न सिर्फ Congress के नेता नेताओं की नज़र जो है टिकी है, बल्कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की भी नज़र टिकी है, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ है, हो रहा है कि Rahul Gandhi से तमाम जो Congress के विधायक हैं वह मुलाकात करने के लिए एक साथ पहुंच रहे हैं। वह भी उस वक्त जब आरपीएन सिंह के जाने के बाद यहां पर अटकलें यह तेज हो गई थी कि सरकार स्थिर हो सकती है। अब सरकार को स्थिर करने के लिए जो एकजुट होकर तमाम Congress के विधायक Rahul Gandhi से मुलाकात करने के लिए पहुंचे हैं, जब वहां से लौटते हैं तो फिर सरकार में अपनी भागीदारी कितनी मजबूती से और सुनिश्चित कर पाएंगे, यह भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा, क्योंकि jharkhand मुक्ति मोर्चा, राजद और Congress गठबंधन की सरकार में सबसे अधिक नाराजगी किसी की रही है तो वह Congress के विधायकों की ही नाराजगी रही है। तो अब आ, कहा जा सकता है कि ये नाराजगी Rahul Gandhi के जरिए दूर करने की कोशिश की गई है। जब वहां से Congress के विधायक लौटेंगे तो उसका असर jharkhand की राजनीति, jharkhand की सरकार पर कितना पड़ता है, यह भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.